हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने techno pova 5 Pro Android mobile phone में अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन का ये जो फाइल का ऐप होता है इसे ओपन करना है, ठीक है। इस ऐप में आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है, ठीक है। अब अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ यहाँ पे आपको नीचे की साइड आना है, इसमें आपको एक ऑप्शन मिलता है android सिस्टम। android सिस्टम के ठीक सामने आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होता है, इसमें आपको ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे की साइड ये स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। अब आपको इसके अगले पेज में सबसे नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको जो है ना अपने व्हाट्सएप को उंगली से आपको दबा के रखना है, ठीक है। आपका एक ये छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको आना है, ये वाला पेज आता है, इसमें स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। यहाँ पर भी आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका एक कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन का है ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड सिस्टम अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है, तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपको अपने व्हाट्सएप को भी अपडेट करना है। कैसे करेंगे, देखिए मोबाइल फोन का प्ले स्टोर ओपन करिए, इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में व्हाट्सएप आपको लिख के सर्च करना है, ठीक है। आपका जो है ना व्हाट्सएप आता है, व्हाट्सएप के सामने ये जो ओपन लिखा है, ओपन की जगह अगर यहाँ पे अपडेट लिखा हुआ रहता है तो उसे आपको अपडेट पे टैप करके व्हाट्सएप को अपडेट करके रखना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को ना एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है erase all data factory reset का, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा, फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन दोबारा टैप करेंगे तो इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके व्हाट्सएप की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं हो रही है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके व्हाट्सएप की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।